श्री नाज्य गुरुजी गौला कादेश श्रमा भगवती को अलग आदेश, राची वाले भाहिरब बाबा को अलग आदेश, आप सबी को आदेश आदेश त्योहारों का महिना शुरू हो रहा है, अभी पित्रिपक्ष चल रहा है, इसके बाद नवरात राएंगे भगवती काली की पूजा होगी उसके बाद, छट महा पर्व है, भहरवास्टमी है, तो बहुत सारे पर्व लगातार आ रहे हैं बीते महिने भाद, महिना बीता, जिसमें कृष्ण का जनुम हुआ, तारा का प्रादुर भाव हुआ, गनपती जी आकर विराजे, अब यह जो पित्रिपक्ष का समय है, इसमें लोग सूचते हैं कि कुछ ऐसा कर लें, कि पित्र खुश हो जाएं, और पित्र दोस्ट से मु मुझे ऐसा मेसेज किया, कि आप पित्रों को शांत करने के लिए और पित्रों को खुश करने के लिए, पित्रों का अशिरवात पाने के लिए, कोई साधना हमें बताईए, कोई मंत्र विधान हमें बताईए, देखो, पित्र होते क्या है, यह समझना बहुत जरूरी है, पित्र कोई सुपर कॉंश्यस देवता नहीं होता है पित्र वो है जो किसी जनम में या इसी जनम में आप से रिलेटेड हो अब इसमें क्या खेलाता है कि हर आत्मा दूसरे आत्मा से सम्मंद रखती है किसी ना किसी जनम में तो कुछ तो वो आत्माएं हो गई जो अभी प्रित्वी पर विचर रहे हैं और भटक रहे हैं कुछ वो आत्माएं हो गई, जो की अभी ट्रावल कर रही है, वो उसने स्पृत्वी को छोड़ दिया है, और वो आगे बढ़ चुकी है, और कुछ आत्माएं स्थिर हो करके लोगों को देखते हैं, प्रेत कहते हैं लोगों, आपके ही पूर्वज हैं, एक तो यह समझ लो, शरीर छोड़ने के बाद सब एक दूसरे से रिलेटेड हैं, जो इंटिग्रल हुमिनिजम का कंसेप्ट हम लोगों में डालना चाहते हैं कि हम सब एक दूसरे से संबंध रखते हैं, जब शरीर छूटता है, तो सच में हर आतमा दूसरे आतमा से संबंध में रहती हैं, तो जो भी द्वेश हो, जो भी किसी से नफरत हो, ठीक है, शरीर छूटने के बाद सब छूट जाता और जिसका नहीं छूटता है, वो प्रेतियों में ना जाके भूतियों में चला जाता तो प्रेतों को खुश करने के लिए जो हमारे पित्र देव हैं उनको खुश करने के लिए उनको आनंदित करने के लिए कि हम आपको आज भी याद करते हैं कोई विशेश दिन नहीं होता है, पित्र आपके तभी प्रसंद रहेंगे, जब उनको आप परिवार के रूप में मानोगे, उनको एक स्थान दोगे, घर के दक्षिन दिवाल पर, अगर घर में बॉंडरी है, तो और अच्छी बात है, घर के बाहर जो दक्षिन दिवाल है, उस पर एक छोटा सा मंदिर लगाओ, साल भर की पूजा बता रहों पित्रों को खुश करने के लिए, लेकिन इस की शुरुवात इस आमवस्या से होगी, जो अन्तिम दिन होगा पित्र पक्ष का, जिस दिन भगवती देवी दुर्गा का प्रादुर्भाव होता है, उस दिन पित्र के साल भर का पूजा की शुरुवात की जाती है, तयारी में आपको क्या-क्या रखना है, तयारी में आपको एक मंदिर रखना है, छोटा सा, दो नारियल रखने हैं आपको पानी वाले, एक चुनरी रखनी है, जो भी सुन्दर हो, और एक सफेद धोती रखनी है, इसके अलावा ड्राइ-फूट रहेगा, एक कॉपर का छोटा लोटा रहेगा, जिसमें की पानी रहेगा, एक प्लेट रहेगा, कासा का, जिसमें की विश्नु भगवान का पदचिन बना होता है, यह विशेश प्लेट आता है, पित्रों को भोग देने के लिए, तो यह देते हैं वो प्लेट आठ कोनों का होता है और उसमें विश्नु भगवान का पदचिन होता है ठीक है जो इस दिन आमावस्या होगी आने वाला जो आमावस्या है जिस दिन महालय होगा उस रात्री में आप इसको दक्षिन दिवार पर मंदिर को टांग दोगे वामे रमा रमन कुष्ला जो लेफ्ट हैंड साइड है मंदिर का उसमें चुन्री और उसके उपर एक नारियल रखोगे और जो राइट हैंड साइड है उसमें सफेद धोती और एक नारियल रखोगे और वहां पित्रो का आवाहन कर से आवाहन करोगे कोई मंतर से आवहन कर ना है आपको इतना मन न भाव रखना अगर बोलना चाहते तो बोल सकते हैं कि आपको यहां स्थापिद करता हूँ कि आप जो माता योनी में जो पित्त्रों ने जन्म लिया था वो आकरके उस नारियल पर विराजें जिसके साथ चुनुरी है और जिसके साथ धोती है उस पर पुरुश है वो विराजें इसके बाद आपको गरी या ड्राइफूर्ट जो आपका अस्ट कोन वाला जो प्लेट है उस पर उनको चढ़ाना है और तीन अगरबत्ती चढ़ाना है, और कासे का जो आपने एक लोटा रखा है उसमें जल देना है, यह आमावस्या, इस आमावस्या को यह क्रियापलो करेंगे, इसके बाद रोज अगरबत्ती दिखाएंगे और जल देंगे, मतलब उस कासे के बतन में आप जो कासा का छोटा लोटा रखा उसमें आप जल भरेंगे, यह आपको रोज करना है, हर महिना आमावस्या के एक दिन पहले, मतलब 14 के दिन, आप नवेद देंगे और उसको आमावस्या को फिर खा लेंगे, ठीक है, यह जो प्रक्रिया है, यह आ दिखाए, तो कम से कम दो अगरवत्ती दिखाएंगे, और जल देंगे, अच्छा, यह जो स्थान होगा, जहां पर आप इसको स्थापित करेंगे, वहाँ विद ड्यू रिस्पेक्ट जाएंगे, जैसे कि कोई अगर गार्जन बैठा हो, तो वैसे जाता है, घर की जो छोट अगले महीने, अगले साल, यह दिन आएगा, महाल्या का, तो उस दिन आपको इस नारियल को हटा देना है, इसका विसरजन कर देना है, वस्त्र का विसरजन कर देना है, और फिर से नया नारियल वस्त्र के साथ वहां रखना है, यह क्रिया अगर आप साल भर करते हैं, तो ध तो देवता भी सोचते हैं, वो इस खुले हाथ से आपको देते हैं, चाहे वो धन हो, या सुक्सम्रिद्धी हो, या फिर पैसा हो, खुशी हो, हर चीज पित्रों के प्रसंद होने से आपके पास आटोमाटिक आने लगती है, तो आप लोगों में से जो भी ये नहीं करते हैं, इस आमवस्असे से शुरू कर दिये, आप लोगों को बहुत लाव होगा, इस क्रिया को करने से, बाकी जो पंडितों के साथ आप लोग पिट्नेदान करते हैं, और जो भी व्याभार करते हैं बहुतों के लिए वो संभव नहीं है तो वो करते रहिए लेकिन ये जो तरीका है पित्रों को खुश करने का इसको आप सभी आपने इनको भूत बेतों में इंट्रेस्ट है वो मेरी किताब हैंड लुफ पर पारनॉर्मल इंविजिगेटर एमाजन या फ्लिपकार से करीब के पूरे विश्ट में कहीं भी पढ़ सकते हैं साधना का अगर बेसिक जानकारी चाहिए तो एक पेड वाट्सक गूप मैंने में रहा है है 9431188585 इस पर आप जा करके और मुझे मैसेज कीज आप डारेक्टर से बात पसकते हैं अपॉइंट्मेंट लेने की www.aghurtanthraso.xyz उसमें अपॉइंट्मेंट सेक्शन पित्र देव आप लोगों पर प्रिपा परसाए रखें ऐसी मेरी कामना है आप सभी को आदेश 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 अलाख आदेश